हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम विकास खरे और मैं आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल Mathematical journey पर एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इसके पहले हमारा Class 10th का जो वीडियो अपलोड हुआ था वो था 3.4 का। इस वीडियो में हम 3.5 कंप्लीट करने वाले, जिसमें क्रॉस multiplication mathod है, वज्र गुणन विधि है, जिसको हमको सॉल्व करना है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि वज्र गुणन विधि या क्रॉस multiplication mathod है क्या, देन उसके बाद एक्सरसाइज के क्वेश्चन करेंगे। तो फटाफट से देखते हैं क्रॉस multiplication mathod. दोस्तों, अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे साथ बने रहिए। देखते हैं क्रॉस multiplication mathod, वज्र गुणन विधि। हमारा चैप्टर है pair of linear equation in two variable, दो चर वाले रैखिक समीकरण। तो उसका जो जनरल फॉर्म है, जनरल फॉर्म या हम बोल सकते हैं व्यापक हल, व्यापक हल है इसका a one x plus b one y plus c one equal zero, और सेकेंड जो है a two x plus b two y plus c two equal zero. दो इक्वेशन है हमारे पास, इक्वेशन नंबर 1 और इक्वेशन नंबर 2। अब हमको वज्र गुणन विधि देखना है, क्रॉस multiplication mathod देखना है, तो इसका फॉर्मूला बनाना है हमको। फॉर्मूला हम पूरा इस क्वेश्चन को सॉल्व करके बनाएंगे। मैं डायरेक्ट भी बता सकता हूँ, लास्ट में डायरेक्ट बता दूंगा, उसका ट्रिक बता दूंगा, लेकिन अभी पहले पूरा का पूरा जो फॉर्मूला है वो हमको कंप्लीट करना है। इसके बाद हम एक्सरसाइज के क्वेश्चन करेंगे और फॉर्मूले कहाँ यूज़ करना है, उनकी क्या मेथड्स है, क्या नियम है, क्या शर्तें है, सारी चीज़ें देखेंगे। तो देखिए, इसको हम सॉल्व करते हैं दोनों इक्वेशन को एलिमिनेशन मेथड से, विलोपन विधि से सॉल्व करते हैं। विलोपन विधि क्या बोलती है कि हम x या y किसी के भी कोफिशिएंट को इक्वल कर देते हैं, देन उसके बाद इक्वेशन 3 और 4 बनता है, जो उसके पहले वाले वीडियो में हमने देखा। और इक्वेशन 3 4 को माइनस करेंगे तो हमारे पास x और y की दो वैल्यूज आएगी। यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, y के कोफिशिएंट को इक्वल कर देंगे। तो multiply by b two in equation 1, देखिए समीकरण 2 के y के कोफिशिएंट से इन सब में मल्टीप्लाई कर देते और by b one in equation 2, समीकरण यहाँ पर आप लिखिएगा हिंदी में, समीकरण 1 में बी टू से और समीकरण 2 में बी वन से गुणा करने पर सब में देखिए क्या होता है, इसमें हमने गुणा करने के लिए बोला है बी टू से, इसमें मल्टीप्लाई करने के लिए बोला बी टू से, तो ये हो जाएगा a one b two x plus b one b two y plus b two c one equal zero. सब में बी टू से मल्टीप्लाई कर दिया, ये बन गया इक्वेशन नंबर 3। यहाँ देखिए इसमें बी वन से मल्टीप्लाई करने के लिए बोला है, इसमें बी वन से मल्टीप्लाई करने के लिए बोला है, तो ये हो जाएगा हमारे पास b one a two x plus इसमें भी b one b two y plus यहाँ पर भी b one c two is equals to zero, equation number 4। दोनों इक्वेशन बन गई। अब देखिए इक्वेशन 3 माइनस इक्वेशन 4, समीकरण 3 और 4 को हम यहाँ पर माइनस कर देते हैं, तो क्या कंडीशन बचेगी, a one b two x plus b one b two y plus b two c one equal zero, और इसी के नीचे लिख रहा हूँ मैं और माइनस कर रहा हूँ b one a two x plus b one b two y plus b one c two is equals to zero. Minus करना है तो साइन चेंज हो जाता है, प्लस का माइनस, प्लस का माइनस और प्लस का माइनस। देखिए ये कैंसिल, यहाँ बचा हमारे पास A one B two X ये वाला minus B one A two X ये वाला यहाँ पर देखिए plus B two C one plus minus ये minus B one C two is equals to zero. देखिए दोनों में एक्स है, जब दोनों में एक्स है तो हमने क्या किया, दोनों में से एक्स कॉमन निकाल लिया, ये एक्स यहाँ पर, यहाँ पर बचा A one B two minus B one A two plus B two C one minus B one C two is equals to zero. हमको एक्स की वैल्यू चाहिए, अब एक्स की वैल्यू चाहिए तो इसको इधर ट्रांसफ़र कर देते। इधर देखिए यहाँ से एक्स इज इक्वल टू ये इधर जाएगा तो B one C two minus B two C one upon ये वाला इस एक्स के साथ मल्टीप्लाई था तो एक स्टेप और कम कर दिया, यहाँ पर बना दिया मैंने A one B two minus A two B one. ये एक्स के लिए फॉर्मूला बन गया, ये एक्स का फॉर्मूला बन गया। आई होप दोस्तों क्लियर हुआ होगा। हम क्रॉस multiplication mathod देख रहे हैं, वज्र गुणन विधि। मैं डायरेक्टली फॉर्मूला भी बता सकता था आपको, लेकिन ये सॉल्व करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको आप बहुत अच्छे से देखिएगा, ये बेसिक है, बेसिक चीज़ें क्लियर हो जाएगी तो क्रॉस multiplication mathod क्लियर हो जाएगी। ये हमने एक्स की वैल्यू निकाल ली। अब putting value of x in equation one, समीकरण एक में हम x का मान रख देंगे। समीकरण एक ये दिया हुआ है हमारे पास A one X plus B one Y plus C one equal zero. अब देखिए x की जगह पर ये रख देंगे तो ये हो जाएगा हमारा A one in bracket B one C two minus B two C one upon A one B two minus A two B one plus B one Y plus C one equal zero. यहाँ से हमको वैल्यू चाहिए होगी y की, तो देखिए जब y की वैल्यू चाहिए तो इन सब का एलसीएम लेते हैं। इन सब का एलसीएम लिया, ये सब का एलसीएम लिया तो एलसीएम आया A one B two minus A two B one. ये जैसा कि वैसा ए से सब में अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं हम, तो ये हो जाएगा A one B one C two, A one से अंदर मल्टीप्लाई किया तो minus A one B two C one plus ये हो जाएगा हमारे पास बी वन वाई और ये इसके पास चले जाएगा, ये इसके पास चले जाएगा, तो in bracket A one B two minus A two B one और ये इसके पास चले जाएगा, तो ये हो जाएगा प्लस यहाँ पर ब्रैकेट में मतलब बी वन का हम अंदर मल्टीप्लाई कर लेंगे, वाई को अकेला छोड़ देंगे, और ये हो जाएगा हमारे पास सी वन, इसका मल्टीप्लाई इसमें हो जाएगा चूँकि हम परिमेय संख्याओं को हल कर रहे हैं, A one B two minus A two B one equal zero. अब इसको इधर करके जीरो कर देते हैं और इधर मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये देखिए यहाँ पर A one B one C two minus A one B two C one plus Y को अकेला छोड़कर अंदर मल्टीप्लाई कर देते, वाई को अकेला छोड़कर अंदर मल्टीप्लाई कर देते तो क्या होगा, देखिए बी वन ये हो जाएगा हमारे पास वाई और अंदर क्या बचा हमारे पास B one A one B two minus B one ए टू और ये B one plus C one का अंदर मल्टीप्लाई करते तो C one A one B two minus C one का अंदर मल्टीप्लाई किया तो C one A two B one equal, ये इसको इधर दे दिया तो ये ज़ीरो। देखिए दोस्तों यहाँ से हम क्या करने वाले, हमारे पास है यहाँ पर A one B one C two, A one और minus A one B two C one, A one B two C one, ये नेगेटिव ये पॉजिटिव कैंसिल। यहाँ से देखिए A one B one C two और ये इससे कैंसिल नहीं होगा, तो करते क्या इसको उधर ट्रांसफर करते हैं। यहाँ पर बचा हमारे पास Y B one A one B two minus B one A two B one equal, इसको इधर ट्रांसफर करते हैं तो ये हो जाएगा C one A two B one और ये वाला इधर ट्रांसफर होगा तो minus A one B one C two. अब देखिए वैल्यू चाहिए वाई की, तो y is equals to C one A two B one minus A one B one C two by, ये पूरा इधर अपॉन में आ जाएगा तो B one A one B two minus B one A two B one. अब जो कॉमन है ना उसमें से कॉमन निकाल लेते हैं। इसमें कॉमन क्या है, इसमें बी वन कॉमन है और इसमें कुछ कॉमन है क्या, कोई कॉमन नहीं है, तो वाई इज इक्वल्स टू यहाँ से बी वन कॉमन निकाल लिया, बचा C one A two minus A one C two by, यहाँ से क्या कॉमन है, यहाँ से इसमें बी वन है और इसमें भी बी वन है, तो दोनों में से बी वन कॉमन निकाल लिया। यहाँ बचा हमारे पास A one B two minus A two B one, ये बी वन से ही बी वन कैंसिल हो गया, वाई इज इक्वल्स टू बचा हमारे पास C one A two minus, यहाँ पर लिख दे रहा हूँ C two A one, C two A one by A one B two minus A two B one. ये हमारे पास बन गया वाई का फॉर्मूला। आई होप दोस्तों क्लियर हुआ होगा। वाई का फॉर्मूला बनाया, यहाँ से हमने एक्स का फॉर्मूला बनाया। Condition A one B one C one A two B two C two क्या है, ए वन एक्स का जो गुणांक आएगा, बी वन वाई का जो गुणांक आएगा, गुणांक मतलब कोफिशिएंट वर्ड याद रखिए रखिएगा, गुणांक कोफिशिएंट। ए टू क्या है, एक्स का गुणांक दूसरी वाली इक्वेशन में, बी टू क्या है, वाई का गुणांक दूसरी वाली इक्वेशन में, और सी टू क्या है, कांस्टेंट अचर राशि सेकंड वाली इक्वेशन में। आई होप दोस्तों क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड ये क्लियर हुई होगी। एक बार फिर से बताता हूँ बहुत अच्छे से। देखिए हमने यहाँ इसको एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व किया है, विलोपन विधि से सॉल्व किया। जैसे हम क्वेश्चन को सॉल्व करते थे इक्वेशन को, वैसे हमने जनरल इक्वेशन को सॉल्व किया, तो एक्स का फॉर्मूला ये बना और वाई का फॉर्मूला ये बना। और अगर डायरेक्ट फॉर्मूला बनाना है तो डायरेक्ट फॉर्मूले की कंडीशन भी देखिए। डायरेक्ट फॉर्मूला अगर हमको बनाना है तो ये हो जाएगा हमारे लिए एक्स और वाई, दो फॉर्मूले बनेंगे। आप लिखिएगा ए बी सी, क्लियर, इसका अंश और इसका अंश, दोनों का अंश, और दोनों के जो डेनोमिनेटर है वो इक्वल आएंगे, दोनों के जो हर है वो इक्वल आएंगे। तो फॉर्मूला बनाने के लिए यहाँ बी सी, ये हो जाएगा B C minus B C, और इसके लिए सी ए, ये हो जाएगा C A minus C A, और दोनों के डेनोमिनेटर के, दोनों के हर के लिए हो जाएगा A B minus A B, A B minus A B, और कुछ नहीं करना है, इसका डेनोमिनेटर भी A B minus A B आएगा, और कुछ भी नहीं करना है, one two two one, one two two one, one two two one, one two और टू वन लिखना है। तो ये आपका फॉर्मूला कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर मैंने इसका पूरा डिटेल बताया अच्छे से, देन इसके बाद इसका डायरेक्ट फॉर्मूला भी बता दिया, इसको भी आप बहुत अच्छे से देखिएगा। केसेस आएंगे यहाँ पर जो हमारे पास ए वन X plus b one y plus c one is equals to zero, a two x plus b two y plus c two is equals to zero. इसमें भी केस आएंगे कि पहला, पहली शर्त यह है कि अगर a one by a two is not equal b one by b two, ऐसा आया कि आपने कॉफिशिएंट निकाला और a one by a two is not equal b one by b two आया, तब इसका यूनिक सॉल्यूशन होगा, यूनिक सॉल्यूशन होगा। और यूनिक सॉल्यूशन मतलब एक अद्वितीय हल, अद्वितीय हल। इसका मतलब कि आप x और y की वैल्यू निकाल सकते हैं, यहाँ निकाल सकते हो, x और y की वैल्यू निकाल सकते हो। मतलब अगर आपके पास इक्वेशन दी हुई है तो पहले आप चेक कीजिएगा कि a one, a one by a two is not equal b one by b two, मतलब a one b one c one a two b two c two की वैल्यू निकालोगे आप कंपेरिजन करके और चेक करोगे कि अगर इक्वल नहीं है तो तभी आप एक्स और वाई की वैल्यू निकालोगे और तभी ये वाले फॉर्मूले लगाओगे दोनों, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। आगे हमको क्वेश्चंस में डायरेक्ट इतना सॉल्व नहीं करना है, हमको सिर्फ फॉर्मूला लगाना है, देन उसको डायरेक्टली सॉल्व करना है, पूरा डिटेल से सॉल्व नहीं करना है, डायरेक्ट फॉर्मूला लगाना है। लेकिन पहले कंडीशन पता करना है कि दोनों इक्वेशन में a one by a two is not equal b one by b two, तभी एक्स की वैल्यू निकलेगी, इस बात को ध्यान रखिएगा। सेकेंड केस आएगा इसका a one by a two equal b one by b two equal c one by c two, जो रेखा है उसके अनंतता अनेक हल होंगे, अनंतता अनेक हल होंगे, ठीक है। मैनी सॉल्यूशन की कंडीशन है ये, मैनी सॉल्यूशन। यहाँ से आप x की वैल्यू नहीं निकालोगे, y की वैल्यू नहीं निकालोगे। Third case a one by a two equal b one by b two is not equal c one by c two, कोई हल नहीं होगा, कोई हल नहीं होगा, कोई हल नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पर एक भी हल नहीं होंगे, यहाँ अनंतता, यहाँ एक अद्वितीय हल, अनंतता अनेक हल, और यहाँ पर कोई हल नहीं होगा, नो सॉल्यूशन की कंडीशन बनेगी, नो सॉल्यूशन की कंडीशन बनेगी। तो दोस्तों तीन शर्तें इसमें हैं इस इक्वेशन के साथ। मैंने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड का फॉर्मूला बता दिया इस वीडियो में, इसका intro part कंप्लीट होता है यहाँ से। आगे वाली वीडियो में डायरेक्टली हम 3.5 के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, बट आपको ये फॉर्मूला जो मैंने इधर बताया ये और ये चीज़ें आपको बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए, तब जाके आपको 3.5 के हर एक क्वेश्चन की सारी डिटेल बहुत अच्छे से बनेगी। तो दोस्तों मेरे साथ बने रहिए, अगले वीडियो में हम 3.5 कंप्लीट करेंगे, हर एक क्वेश्चन पर अच्छे से डिस्कस करेंगे और पूरी चीज़ें क्लियर करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू।